Sanatan Dharma में हर पर्व हर त्योहार का अपना अलग ही महत्व होता है, लेकिन जब करवा चौथ का व्रत होता है तो उसका महत्व और अधिक होता है। सनातन धर्म को मानने वाली सुहागिन महिलाएं करवा चौथ के व्रत का इंतजार बेसब्री से करती हैं। हर वर्ष हिंदू पंचांग के मुताबिक कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को करवा चौथ का व्रत रखा जाता है। धार्मिक मान्यता के मुताबिक इस दिन महिलाएं अखंड सौभाग्य की कामना के लिए निराजल व्रत रखती हैं। इस दिन सोलह श्रृंगार कर अपने पति की लंबी उम्र की कामना के लिए मां करवा की पूजा आराधना करती हैं। इतना ही नहीं, इस दिन विशेष रूप से चांद को छलनी से देखने की भी परंपरा है। करवा चौथ की पूजा में चंद्र देवता को अर्घ दिया जाता है, लेकिन आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे कि आखिर क्यों सुहागिन महिलाएं शाम के समय छलनी से चांद का दीदार करती हैं, इसके पीछे क्या है परंपरा, क्या है मान्यता, तो चलिए जानते हैं।
और छलनी की पूजा का क्या विधान क्यों किया जाता है?
देखिए, सावित्री की तरह ही करवा नाम की एक स्त्री जिसने अपने पति की के प्राणों की रक्षा की थी। करवा नाम की एक स्त्री जो तुंगभद्रा नदी के पास रहती थी और एक बार उसके पति को स्नान करते समय तुंगभद्रा नदी में मगरमच्छ खींचने लगा। यह देख करके करवा ने उस मगरमच्छ से अपने पति के प्राणों की रक्षा की और यमराज से अपने प्राणों को जीवन दान दिया। तो यमराज ने प्रसन्न होकर कहा कि जो भी आज के बाद तुम्हारे नाम के इस व्रत को रखेगा वह अपने पति की लंबी आयु को प्राप्त कर, प्रदान प्राप्त कराएगा और सौभाग्य की प्राप्ति होगी। करवा चौथ के अधिष्ठाता भगवान शिव और माता पार्वती हैं। इस दिन माता पार्वती के साथ भगवान शिव और कार्तिकेय की पूजा होती है। क्योंकि भगवान शिव के ही शीश पर चंद्रमा विराजमान है, इसलिए चंद्रमा को देखकर है अर्घ्य दिया जाता है। चलनी में देखने का अर्थ ये है कि तमाम विसंगतियों, चूँकि चलनी में तमाम प्रकार की वो होती हैं, तो उन विसंगतियों को प्राप्त कर मतलब काटते हुए हम अपने पति की दीर्घ आयु, चूँकि चंद्रमा के साथ साथ ही पति का दर्शन होता है और जब चंद्रमा एक सुंदरता के उफान पर रहता है उसी समय अर्घ दिया जाता है। तो चलनी में देखने का तात्पर्य है कि चंद्रमा की भांति हमारा पति भी सुंदर, सुशील और उत्तम बना रहे, इसलिए छलनी को देखकर चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है।